हे गाइस वेलकम टू स्टेडी ब्लॉग इस वीडियो में हम लोग दुनिया के सबसे उचे इमारत बुर्ज खलीफा के बारे में जानेंगे इमार प्रोपरटीज के चेर्मेन मुहम्मद अलावर बुर्ज खलीफा के मालिक हैं इन्होंने इसे बनाने का प्रस्ताव 2003 में रखा था बुर्ज खलीफा के बनने में 6 वर्स का समय लगा इसका निर्माड 2004 से सुरू हुआ और 2010 में यह पूर्ण रूप से बन कर तयार हुआ इस इमारत को साउथ कोरियन कमपनी सैमसंग इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन ने बनाया था जिसके चीफ आर्किटेक एड्रियन स्मित थे इसे बनने में कुल 1.5 बिलियन डॉलर का खर्च हुआ था बुर्ज खलीफा में कुल 163 मंजले हैं बिल्डिंग के सबसे उचे लगे टावर सहीत इसकी कुल उचाई 829 मेटर हो जाती है बुर्ज खलीफा में दुनिया की सबसे तेज़ चलने वाली लिफ्ट लगी हुई है यह 65 किलोमेटर प्रतिगहंटे की रफतार से चलती है बुर्ज खलीफा को पहले बुर्ज दुबई कहा जाता था बाद में यहां के रास्टपती खलीफा बिन जायद अलनहान के नाम पर बुर्ज खलीफा रख दिया गया बुर्ज खलीफा में एक समय में लगभग 35,000 लोगों के रहने की बिवस्ता होती है